अस्सलाम वालेकुम सेवन क्लास, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। सो क्लास हम चैप्टर नंबर सिक्स स्टडी कर रहे थे, जो कि हमारा कंटिन्यू था नंबर सिस्टम, जिसमें हमने स्टडी किया था नंबर सिस्टम क्या होता है। नंबर सिस्टम एक तरीका होता है, एक ऐसा तरीका जिसमें हम नंबर की कैलकुलेशन करते हैं, वैल्यू को वैल्यूएट करते हैं, ठीक है। सो इसमें हमारे जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट हो चुके थे और लॉन्ग क्वेश्चन हमने स्टार्ट किए थे। लॉन्ग क्वेश्चन में लॉन्ग क्वेश्चन वन टू हमारा अटैम्प्ट हो गया था और आज हमने <clears throat> लॉन्ग क्वेश्चन थ्री जो है वो स्टार्ट करना है, जिसमें आपके पास ये कुछ क्वेश्चन है कन्वर्ट बाइनरी नंबर। इसमें आपको एक नंबर प्रोवाइड किया गया है into an equivalent decimal number, उसको आपने डेसिमल नंबर में जो है वो चेंज करना है। अब बाइनरी नंबर क्या होता है? बाइनरी नंबर की जो बेस होती है वो टू होती है, ठीक, जैसे हमने स्टडी किया था, और डेसिमल नंबर की जो बेस होती है वो टेन होती है। तो इस नंबर को हमने डेसिमल में कन्वर्ट करना है। लास्ट टाइम भी हमने इससे रेलिवेंट क्वेश्चन हमने किया था, सो आज हम इसको स्टडी करते हैं। सो, ये हमारा लॉन्ग क्वेश्चन थ्री है, कन्वर्ट बाय नंबर, जिसमें आपको वैल्यू प्रोवाइड की गई है उसको आपने डेसिमल नंबर में कन्वर्ट करना है। सो, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने जो हमारे पास जो फर्स्ट वैल्यू है वन है, वन को आपने मल्टीप्लाई करना है टू के साथ। जैसे कि हमने स्टडी किया था कि बाइनरी नंबर की जो बेस क्या होती है टू होती है, और इसकी जो पावर क्या आ जाएगी फाइव आ जाएगी। फाइव कैसे आएगी? जो आ, बाकी जो डिजिट होते हैं हमने उसको काउंट करना होता है। So one two three four five and six, यहाँ पर इसकी जो पावर है वो क्या आ जाएगी सिक्स आ जाएगी। उसके बाद फिर से हम प्लस करेंगे, सेकेंड डिजिट हमारे पास ज़ीरो है तो ज़ीरो मल्टीप्लाई बाय टू, तो इसकी पावर क्या आ जाएगी फाइव आ जाएगी। जैसे कि हमें पता है कि एक जो है वो रिड्यूस होता जाएगा, कम होता जाएगा। उसके बाद वन है, वन को हम टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे और इसकी पावर क्या आ जाएगी फोर आ जाएगी। एंड नेक्स्ट है फिर से वन है, वन को हमने टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो ये थ्री आ जाएगी, क्योंकि जो अगर हम बाकी के काउंट करें तो वन टू एंड थ्री आ जाएगा। उसके बाद फिर से ज़ीरो है, ज़ीरो को आपने मल्टीप्लाई किया टू के साथ और इसकी पावर क्या आ जाएगी टू आ जाएगी, क्योंकि जब हम ज़ीरो गेट कर रहे हैं तो पीछे जो हमारे पास नंबर्स रह गए हैं वो क्या हैं दो हैं। उसके बाद फिर से वन को हमने ट्राई करना है टू के साथ और इसकी जो पावर है वो वन आ जाएगी। एंड लास्ट में आपके पास रिमेनिंग जो डिजिट है वो वन है, वन को आपने मल्टीप्लाई किया टू के साथ और लास्ट में आपके पास डिजिट कोई भी नहीं है तो क्या आ जाएगा ज़ीरो आ जाएगा। As you can see student, here is your question. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर है। अब यहाँ पर सिक्सटी फोर कैसे आता है? हमने जैसे कि स्टडी की थी कि जब टू की पावर सिक्स होती है तो दो को हम छः दफ़ा जो है वो राइट करते हैं, सेम एज this One two three four five and six. अब टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू एंड थर्टी टू टू ज़ा सिक्सटी फोर। और यहाँ पर वन मल्टीप्लाई सिक्सटी फोर आ चुका है, same as zero multiply by thirty two, one multiply by sixteen and one multiply by eight, zero multiply by four and plus one multiply by two और यहाँ पर वन मल्टीप्लाई बाय वन। और जब टू की पावर जो ज़ीरो होती है तो उसको हम वन कंसिडर ही करते हैं, ये आपने बात याद रखनी है, भूलनी नहीं है, ठीक है। और उसके बाद सिक्सटी फोर को अगर हम वन पर मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास सिक्सटी फोर ही आता है, और यहाँ पर अगर हम ज़ीरो पर करते हैं तो ये ज़ीरो हो जाता है। सेम है सिक्सटीन एट ज़ीरो एंड उसके बाद टू एंड लास्ट में वन आ जाएगा। जब हम सब वैल्यू को ऐड करेंगे और उसका जो एडिशन करने के बाद हमारे पास वैल्यू आएगी दैट इज़ नाइन्टी वन, और नाइन्टी वन की जो बेस होगी वो टेन होगी। और टेन क्यों होगी? क्योंकि हमने बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट किया है, इसलिए इसकी जो बेस हो जाएगी वो टेन हो जाएगी। तो ये आखिरी लॉन्ग क्वेश्चन थ्री है, लेकिन ये शॉर्ट क्वेश्चन हम इसको अटैम्प्ट कर सकते हैं। और इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की जानिब जाते हैं। सो स्टूडेंट नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, उसमें भी आपने बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट करना है। सेम है जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया question number three, same as four है। और उसके बाद जो फाइव है उसमें भी यही आपके पास कुछ डिजिट आपको प्रोवाइड किए गए हैं जो कि बाइनरी नंबर में है और उनको आपने डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो ये question number four and question number five आपका होम टास्क होगा और आप ये अटैम्प्ट करके मुझे शेयर करेंगे। और उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, convert the following into an equivalent binary number. अब इसको हमने बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना है। The first one is A में आपको प्रोवाइड किया गया है हंड्रेड। सो हंड्रेड की अब हम फैक्टराइजेशन करके देखते हैं। सबसे पहले जो आपके पास फर्स्ट नंबर है विच इज़ हंड्रेड, इसकी अगर हम फैक्टराइजेशन करें तो इसको हमने टू पे कन्वर्ट करना है। अगर हमने इसको टू पे क्यों कन्वर्ट करना है? क्योंकि उन्होंने हमें ये कहा है कि इसको आप कन्वर्ट करें बाइनरी नंबर में, और बाइनरी नंबर की जो बेस होती है वो क्या होती है? टू होती है। सो टू फाइव ज़ा टेन और ये ज़ीरो वैसे का वैसे ही आ जाएगा और आगे ज़ीरो आ जाएगा और टू टू ज़ा फोर और वन यहाँ कैरी, सो फाइव टू ज़ा टेन, फिर से ज़ीरो, सो टू वन ज़ा टू एंड टू टू ज़ा फोर, और जब वन यहाँ पर आ जाएगा तो और उसके बाद टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और उसके बाद ज़ीरो, टू थ्री ज़ा सिक्स ज़ीरो एंड टू वन ज़ा टू, रिमेनिंग जो है वन आ जाएगा। एंड उसके बाद फिनिश हो जाएगा। एंड द लास्ट में आपने क्या करना है, यहाँ पर हम स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर की जानिब जाएंगे, 1 1 0 0 1 0 0, और इसकी जो बेस होगी वो हम क्या कंसिडर करेंगे, 2, क्योंकि हमने इसको किस में कन्वर्ट करना है, बाइनरी में कन्वर्ट करना है। सेम एज आपके पास जो क्वेश्चन है बी पार्ट में 24 है, इसको भी आपने एज ए फैक्टराइजेशन में करना है। सी में 39 है एंड डी में 117 है। सेम एज आप इसको फैक्टराइज करेंगे और उसके बाद इसकी वैल्यू अटैम्प्ट करते हुए इसकी बेस जो है वो 2 कंसिडर कर देंगे। सो जो आपका होम टास्क है क्वेश्चन नंबर 4, क्वेश्चन नंबर 5 एंड क्वेश्चन नंबर 6 में part B, C and D, ये आप होम पर असाइनमेंट के तौर पर अटैम्प्ट करेंगे और जो बात समझ में नहीं आए आप मुझसे अगेन पूछ सकते हैं, ठीक है। अगेन हम इस बारे में डिस्कशन भी कर लेंगे, लेकिन आप मुझे होमवर्क जो है वो अटैम्प्ट करके सब वॉइस शेयर करेंगे, इसी बेस पर आपकी जो अटेंडेंस है वो मेंशन की जाएगी, ठीक है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।